इस वक्त खबर आ रही है 36 गर से जह जगदलपूर से 60 ग्राम धुर्गुडा हाटगुडा में धर्मांत्रित मृतक के शव दफनानी को लेकर गाउं में दो पक्षों में तनाव की स्थिती निर्मित हुई मृतक के परिजनों का कहना है कि पूरू में शव दफनानी को लेकर किसी प्रकार का कोई विरोध नहीं होता रहा परन्तु अभी कुछ लोग बेवज़ा गाउं के मोहल को खराब करने का प्रयास कर रहे हैं धर्मांतरित मृतक के शव को दफनानी को लेकर गाउं के लोगों द्वारा विरोध किया जा रहा है आपको बता दे की बस्तर में पिछली कुछ वर्षों से धर्मांतरन को लेकर आदिवासियों में तनाव के इस्थिती निर्मित होती रही है तनाव के इस्थिती को देखते हुए प्रशाशन मौके पर पहुचकर इस्थिती को नियंतरण मी किया इस बीच भारी संख्या में पुलीस के जवान और अधिकारी उपस्थित रहे ग्रामिडों का कहना है कि हमारे रिती रिवाज के अनुसार शव का क्रिया क्रम किया जाए तो हमें कोई आपत्ती नहीं है दोनों पक्षों में सहमती के पश्चात शव को दफनाया गया जो पहले खतनाया है और अन्य जो भुजरुक जो पहले खतम हुए है वहां पे दफनाया है इसके अलावा भी प्रशाचरी के बारा कर्दा पालों में जो आप लोग उस्ता बनाई के यह आप लिए विरुद में वहां पर आप लोग दफनाने नहीं क्या है हम तर गाह में हमको मिला था तो हम लोगों ही कुद अपना रहे हैं तो अभी उकर का पालोग रहा हम क्यों ले जाएंगे अभी जैसे रात को सुनिल खरके का लड़का खतम हो गई लड़का नी लगबग चालीस-पैथालीस साल गेच के हैं कुछ साल पूर वो इसाई धर्म का हो अपना है उससे पहले महारा समाज के उसके परिवार भी महारा समाज के रिंदु धर्मानत एह अभी जो आज देखने को हैं देख रहे हैं आँ सभी यहां बीच रोड में लाके साओं को रख दिये हैं ग्यारा बजे लगबग प्रसाशन पुलिस प्रसाशन और जो हमारे नायब तशिलदार और च्छेतरी अधिकारी और गाहँवाले के साथ दोनों को बीच में बैठक होई और महारा समाज उकसाथ बैठक में यह टाय हुआ लगबग 11 सवा ग्यारा बजे कि जो महारा समाज को पहले से दिया गया गांवाले को दोरा तो उस महारास समाज में हिंदूरी तिरिवाज में धपनाएंगे ऐसा स्वामती हुआ और उसके बाद घर गया घर जाने बाद वहां जब निकले पेटी लेके और जान बूच के यहां एक महाल खराप करने का इसा ही समुदा के दोरा च अर स्वामती हुआरी